Assalamualaikum students, today we are going to discuss about uh, the conditional sentences, the most important, especially uh, regarding the current scenario of examination के uh, जो कमीशन के इम्तिहानात हैं उसमें कंडीशनल सेंटेंसेस के हवाले से आजकल काफ़ी MCQs आ रहे हैं जी। तो आज हमने देखना है कि कंडीशनल सेंटेंसेस की कितने टाइप्स हैं और उसका स्ट्रक्चर क्या है बेसिकली। तो कंडीशनल सेंटेंसेस सबसे पहले मैं जो फर्स्ट कंडीशन होती है बेटा उसको नाम देते हैं कि ये हमारे पास ज़ीरो कंडीशनल सेंटेंस है। So what is zero conditional sentence, उसकी आपको सिंपल और डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं आपको एग्जाम्पल के साथ क्लियर कराता हूँ जी। सो ये ज़ीरो कंडीशन याद रखिएगा, ज़ीरो कंडीशन सेंटेंस वो सेंटेंस होता है कि जिसमें सेंटेंस के दोनों हिस्सों में प्रेजेंट टेंस इस्तेमाल होता है जी। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ एग्जांपल लिख देता हूँ बेटा जी कि if it rains, if it rains land gets wet, land gets wet. आप जरा देखिएगा कि if it rains ये प्रेजेंट टेंस है, लैंड गेट्स वेट ये भी क्या है रिस्पेक्टेड स्टूडेंट्स, प्रेजेंट टेंस है जी। तो ये भी मेरा क्या है बेटा कि प्रेजेंट टेंस है, ये प्रेजेंट टेंस, और यहां पर भी क्या है बेटा, प्रेजेंट टेंस इस्तेमाल हुआ है जी। तो जीरो कंडीशन सेंटेंस बेटा ऐसे सेंटेंस को बोलते हैं कि जिसमें सेंटेंस के दोनों हिस्सों में प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल होता है जी, right. For example if I am sad, मैं उदास होता हूं, I listen sad songs, कि मैं सैड सॉन्ग्स सुनता हूं जी। तो यहां पे भी बेटा क्या है कि if I am sad present tense है, तो उधर भी क्या है, प्रेजेंट टेंस ही आएगा। तो जीरो कंडीशन सेंटेंस की ये निशानी होती है बेटा कि इफ वाला जो हिस्सा है सेंटेंस का जो कि कंडीशनलाइज करता है उसमें भी और the rest of the part of sentence दोनों में कौन सा टेंस इस्तेमाल होगा बेटा, प्रेजेंट टेंस इस्तेमाल होता है, either in the form of present indefinite और in the form of the simple present tense. So zero condition sentence is that type, that type of sentence in which there is a usage of present tense. तो प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल होता है दोनों पार्ट ऑफ सेंटेंस में बेटा जी, तो ये प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल होता है जी, राइट। अच्छा, ये मैंने एग्जांपल आपको बताई है बेटा, फर्स्ट ये एंड the second ये। वो इफ वाला हिस्सा बाद में भी आ सकता है, land gets wet if it rains, same is the case, I listen sad songs if I am sad. तो दोनों ही बेटा ये अरेंजमेंट आ सकती है जी। ये तो हो गया मेरा zero condition sentence. The second is first condition sentence, और वो सेंटेंस क्या है उसके एग्जांपल भी मैं आपको बताता हूँ जी। The first condition sentence बेटा, The first condition, first condition of sentence कौन सा होता है? याद रखिएगा कि एक ऐसा सेंटेंस, अब यहाँ मैं आपको बत-, एक सेंटेंस की एग्जांपल देता हूँ बेटा जी। If you work, if you work you will pass, you will pass. तो इसमें क्या होता है बेटा, एक सेंटेंस में जो पार्ट ऑफ सेंटेंस है उसमें टेंस इस्तेमाल होता है प्रेजेंट टेंस, दूसरे में क्या होगा बेटा, फ्यूचर टेंस इस्तेमाल होगा। जैसे जो इफ वाला हिस्सा है वहां पे क्या है बेटा, प्रेजेंट इंडेफिनेट है, ये बेटा प्रेजेंट इंडेफिनेट मैंने लिखा है, और दूसरे हिस्से में क्या आएगा बेटा, फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस। ये क्या है बेटा, फ्यूचर इंडेफिनेट सेंटेंस आएगा जी, फ्यूचर इंडेफिनेट। अब एक और स्टूडेंट्स के लिए कंफ्यूजन होती है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो पार्ट ऑफ सेंटेंस है, वैसे अगर हम क्लास की बात करें इसको हम डिटेल से देखेंगे, जो क्लास है you will pass, ये बेटा मेन क्लास है, एंड if you work ये क्या है, ये डिपेंडेंट क्लास है, बट ये हमारा अलहदा लेक्चर है, अवेलेबल भी है। तो you will pass जो मेन क्लास है ये पहले भी आ सकता है जी। मैं एक और एग्जांपल आपको बेटा देता हूं ताकि आपको क्लियर कंसेप्ट आ जाए। एक और example, I shall help you, I shall help you if you visit me, अगर आप मेरे पास आते हो तो इफ यू विजिट मी। आप देखो ये मेन क्लास पहले आ चुकी है तो कोई मसला नहीं है, कोई एतराज़ वाली बात नहीं है। आई शैल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, और इफ यू विजिट ये दूसरा पार्ट ऑफ सेंटेंस है, ये बेसिकली डिपेंडेंट क्लास है। तो इफ वाला बेटा पार्ट ऑफ सेंटेंस पहले भी आ सकता है, बाद में भी आ सकता है, जैसे मैंने आपको सिंपली एक्सप्लेन कर दिया है। बट, अ, जो फर्स्ट कंडीशन सेंटेंस की जो बेसिक बेटा अलामत से वो क्या होती है कि फर्स्ट कंडीशन सेंटेंस बेटा ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें एक पार्ट ऑफ सेंटेंस में प्रेजेंट इंडेफिनेट होता है और दूसरे पार्ट ऑफ सेंटेंस में बेटा फ्यूचर इंडेफिनेट सेंटेंस होता है। So simply speaking that first condition sentence is that type of sentence in which there is a usage of present indefinite tense in the dependent clause and the future indefinite tense in the main clause. ठीक है, और वो पहले भी आ सकता है, बाद में भी आ सकता है, वो फ्लैक्चुएट हो सकता है जी। और कमीशन के इम्तिहान में आजकल, अ, जो, अ, कंडीशनल सेंटेंसेस हैं उसमें क्वेश्चन बार-बार पूछे गए हैं। सो वंस अगेन जो अभी मैंने आपको डिस्क्राइब किया इसका मैं क्रक्स बताता हूं आपको। कंडीशनल सेंटेंसेस, शर्तिया जुमले, जीरो कंडीशन बेटा कौन सा होता है जिसके दोनों हिस्सों में प्रेजेंट टेंस होता है, मीन एक में भी और दूसरे में भी, इफ वाले हिस्से में भी दूसरे हिस्से में भी। जैसे मैंने लिखा है if it rains land gets wet, Second sentence, if I am sad I listen sad songs. First condition sentence बेटा कौन सा होता है कि इसमें एक हिस्से में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है, दूसरे हिस्से में फ्यूचर इंडेफिनिट होता है जी। जैसे मैंने एग्जांपल आपके सामने लिखी है बेटा, if you work you will pass. अब ये इफ मैंने पहले लिखा है, मैं इसको बाद में भी लिख सकता हूँ। जो मेरे पास डिपेंडेंट क्लास है, क्लास के ऊपर हमारा एक अलहदा टॉपिक वो लेक्चर होगा जी। I shall help you if you visit me, तो आई शैल हेल्प यू क्या है बेटा, ये मेरे पास फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है बेटा, ये मेरे पास फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, और यहाँ बेटा क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। ये यूज़ ऑफ वर्ब की अगर मैं बात करूँ तो यूज़ ऑफ वर्ब में भी बेटा आपके काम आएंगी ये चीज़ें, क्योंकि कमीशन के इम्तिहान में ये चीज़ें बार बार पूछी जाती हैं, खसूसन कंडीशनल सेंटेंसेस के हवाले से। यहाँ आप यूज़ ऑफ वर्ब का भी बेटा यूजेज देख सकते हो जी, यानी चीज़ एक ही है, उससे बेटा मल्टीपल एस्पेक्ट से उस चीज़ों को आप रिकॉल कर सकते हो जी। ओके, मैं बेटा नेक्स्ट बेटा जो थर्ड और फोर्थ, जो सेकंड और थर्ड कंडीशन है वो आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसको मैं इरेज कर रहा हूँ बेटा। तो जीरो कंडीशन होगी, फर्स्ट कंडीशन होगी, उसके बाद देखते हैं बेटा हमारे पास सेकंड और थर्ड कंडीशन वाले सेंटेंसेस कौन से होते हैं। फिर आपको एक ट्रिक भी एंड पे बताऊंगा बेटा कि सेकंड एंड थर्ड कंडीशन। अब बेटा मैं लिखता हूं कि सेकंड कंडीशन सेंटेंस क्या होता है बेटा जी। Second condition sentence, second conditional sentence क्या होता है बेटा? बेटा ये ऐसा सेंटेंस होता है कि जिसके एक हिस्से में पास्ट इंडेफिनिट, जैसे if you worked, if you worked, example है बेटा, you would pass, you would pass बेटा। अब यहां पे बेटा क्या असूल है, क्या रूल है बेटा कि जो इफ वाला पार्ट ऑफ सेंटेंस है बेटा, बेसिकली तो ये डिपेंडेंट क्लॉज है। अगर एक हिस्से में बेटा इफ यू वर्क है, वर्कड है, पास्ट इंडेफिनिट है बेटा, पास्ट इंडेफिनिट, तो दूसरे हिस्से में बेटा क्या करोगे, जो मेन क्लॉज है आप वुड के साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल करोगे। The rule is that would plus first form of verb. एक और बेटा आपको बात बता दूं कि जो विल और शैल है बेटा, विल एंड शैल, इन दोनों की बेटा जो पास्ट फॉर्म बनती है याद रखिएगा वो वुड बनती है।
वो शुड शैल की बेटा शुड नहीं बनेगी, याद रखिएगा बेटा। तो विल और शैल इन दोनों को बेटा वुड में चेंज करते हैं, स्पेशली जब हम वॉइसेस की बात करते हैं, जब हम नरेशंस की बात करते हैं, राइट। तो एक हिस्से में बेटा डिपेंडेंट क्लास में पास्ट इंडेफिनेट है तो उधर भी पास्ट इंडेफिनेट करो, मीन्स विल और शैल उस दोनों का बेटा क्या बनेगा, पास्ट फॉर्म वुड बनेगी, और वुड बेसिकली एक मॉडल वर्ब है हमारे पास, और इसके साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का इस्तेमाल होगा जी। मैं एक और एग्जांपल देता हूँ जिसमें बेटा इफ़ को मैं बाद में लगा देता हूँ, यू को मैं पहले लगा देता हूँ, या मेन क्लास को मैं पहले लगा देता हूँ, right. He would pass if he worked hard. अब मैंने इसको दूसरे वाले से कर दिया बेटा, कैसे? मैं इफ़ वाले हिस्से को मैं बाद में ले गया हूँ बेटा, यानी कि जो मेन क्लास है मैं उसको पहले लेके आया हूँ। ही वुड पास और इफ़ ही वर्कड है बेटा, तो वुड के साथ फर्स्ट वर्ब और if he worked past indefinite को मैंने बाद में लेके आया हूँ, तो दोनों हवालों से बेटा तरतीब हो सकती है जी। तो कमीशन के इम्तिहान में आजकल कंडीशन सेंटेंसेस के हवाले से बार बार ये सवाल पूछे गए हैं, खसूसन जो gk का पोर्शन, इंग्लिश का पोर्शन है बेटा, उसमें ये चीज़ें पूछी जा रही हैं जी। और जो लास्ट वन है बेटा वो है बेटा third conditional sentence. Third conditional sentence, एक और ट्रिक भी आपको बताता हूँ बेटा कि थर्ड कंडीशन क्या होती है बेटा। याद रखिएगा बेटा, फर्स्ट कंडीशन में क्या है बेटा, first form of verb mean to say present indefinite, future indefinite. Second condition में क्या है बेटा जी, past indefinite, second form past indefinite, उधर विल और शैल की भी बेटा पास्ट वुड करोगे जी। थर्ड कंडीशन में क्या है बेटा जी, mean to say the third form of verb that's typically termed as the past participle. तो बेटा अब मैं आपको एग्जांपल भी समझा देता हूं कि थर्ड कंडीशन वाला सेंटेंस कैसा होता है जी। If he had worked, if he had worked, he would have passed, he would have passed. अब यहां पे आप देखिएगा जी कि परफेक्ट का इस्तेमाल हुआ है। थर्ड फॉर्म हमेशा आपको पता है बेटा कि कोई भी परफेक्ट टेंस हो, चाहे वो सिंपल, नेगेटिव या इंटरोगेटिव, वो हमेशा उसके साथ थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको हम टिपिकल इंग्लिश में कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल का इस्तेमाल होगा जी। ही वुड हैव पास्ड। अब बेटा हम क्या इस्तेमाल करेंगे, याद रखिएगा कि if if he had worked he would have passed, ये बात याद रखिएगा जी, right. If he had worked, तो एक हिस्से में बेटा पास्ट परफेक्ट है बेटा तो याद रखिएगा दूसरा जो पार्ट ऑफ सेंटेंस है वहां आपने वुड के साथ हैव लगाना है। वुड के साथ हैज इस्तेमाल नहीं होता, ये एक स्टूडेंट गलती करते हैं जी। Would plus have plus third form of verb, जिसको टिपिकली हम कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं, और पास्ट पार्टिसिपल एज एडजेक्टिव भी इस्तेमाल होता है, वो हम डिटेल से अगले लेक्चर भी हमारे अवेलेबल होंगे। तो इफ़ ही हैड वर्कड बेटा पास्ट परफेक्ट है, दूसरे हिस्से में क्या करोगे, वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, जैसे मैंने आपको बेटा फार्मूला समझा दिया जी। अब बेटा ये तो था डिपेंडेंट क्लास है, ये तो मेन क्लास है। अच्छा, यहाँ से आप यूज ऑफ वर्ब को भी बेटा क्लियर कर सकते हो। इस पार्ट ऑफ सेंटेंस को मैं पहले भी मैं लेके आ सकता हूँ बेटा, एग्जाम्पल है मेरे पास, he would have, he would have won the match, he would have won the match if he had played well, if he had played well। तो बेटा वो डिपेंडेंट क्लास बाद में भी आ सकती है, तो he would have won the match, ये बेटा मेन क्लास है, प्रिंसिपल क्लास है, इंडिपेंडेंट क्लास है, तो इसको बेटा क्या इस्तेमाल करेंगे, वुड हैव के साथ third form of verb, would have third form of verb, इसको मैं पहले लेके आया हूं और इस हिस्से को मैं बाद में लेके आया हूं, तो दोनों हवालों से बेटा ठीक है। तो ही हैड प्लेड वेल, तो एक हिस्से में बेटा पास्ट परफेक्ट है, यहाँ क्या है बेटा पास्ट परफेक्ट है, अब मैंने यहाँ इस्तेमाल किया पास्ट परफेक्ट को, और फिर वुड हैव और थर्ड फॉर्म वर्ब बेटा मैंने यहाँ इस्तेमाल कर दिया है, तो कोई भी इश्यू नहीं है, अरेंजमेंट के लिहाज से दोनों ठीक है। तो एक आपको ट्रिक बता देता हूँ बेटा, याद रखिएगा कि इफ़ वाला जो हिस्सा होता है, मेन टू से जो डिपेंडेंट क्लास वाला हिस्सा होता है, उसमें फ्यूचर टेंस इस्तेमाल नहीं होगा। ये मैं ट्रिक बता रहा हूँ यूज़ ऑफ वर्ब के हवाले से भी और कंडीशनल सेंटेंस के हवाले से भी बेटा जी। जो इफ़ वाला पार्ट ऑफ सेंटेंस है जी, उसमें बेटा नो फ्यूचर टेंस, उसमें फ्यूचर टेंस इस्तेमाल नहीं होगा बेटा, याद रखिएगा जी, राइट। सो ये हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन था कंडीशनल सेंटेंसेस के हवाले से, जिसमें zero condition, first condition, second condition और थर्ड कंडीशन जी। अब जो जीरो कंडीशन है बेटा, दोनों पार्ट ऑफ सेंटेंस में प्रेजेंट टेंस, फर्स्ट कंडीशन में एक में प्रेजेंट एक में फ्यूचर, और उसको मैंने डिस्कस भी किया था कि किस हिस्से में कौन सा बेटा टेंस आएगा जी। सेकंड कंडीशन में बेटा क्या होता है, एक हिस्से में पास्ट इंडेफिनिट इफ वाले हिस्से में, दूसरे में क्या आएगा बेटा वुड के साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का इस्तेमाल करोगे जी।
और थर्ड कंडीशन में बेटा क्या होता है कि एक हिस्से में बेटा पास्ट परफेक्ट है, दूसरे हिस्से में क्या आएगा, वुड हैव के साथ third form of verb, would has कोई लफ्ज़ नहीं होता। और मैंने ये भी आपको बताया बेटा विल और शैल इन दोनों की बेटा पास्ट फॉर्म क्या बनती है, वुड बनती है। तो बेटा ये जो चीज़ें हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, खसूसन जो आजकल करंट सिनेरियो चल रहा है कमीशन।